ये डिज़ाइनर ब्लाउज़ और इसे हम बनाएँगे प्रिंसेस कट बोट नेक पर और थर्टी फोर साइज़ का बनाएँगे। तो अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है हमने वन मीटर और मेन Fabric भी हमने यहाँ पर वन मीटर लिया है। इसकी cutting पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो इलेवन इंच पर हम मार्किंग करेंगे और लाइन को ड्रॉ करेंगे। तो ये हमने स्लीव्स के लिए Fabric निकाल लिया है और अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। इसके जो हुक है वो हम बैक में रखेंगे। तो उसकी यहाँ पे टोटल लेंथ ले लेनी है हमें thirteen point five inch, one inch इसमें प्लस करना है। तो फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच लिया है और शोल्डर ले रहे हैं हम सेवन इंच। आर्मोल लेना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे एट पॉइंट फाइव इंच और टू पॉइंट फाइव इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए, क्योंकि ये फ्रंट पार्ट है तो फ्रंट पार्ट में हम टू पॉइंट फाइव इंच प्लस करते हैं मार्जिन का। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की, नीचे की साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए और वन इंच से आर्मोल के साइड पर गोलाई देनी है। और अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे तो देखिए यहाँ से ये Fabric छोटा हो रहा है तो हम यहाँ पर इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम एक स्ट्रेट मार्किंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली, अब टोटल जो लेंथ है वो ले लेनी है हमें फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच। यहाँ से हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, शोल्डर लेंगे यहाँ से सेवन इंच, आर्मोल लेना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है eight point five inch. Back part में हम टू इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए और जो हमारी वेस्ट है वो है ट्वेंटी एट इंच, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे seven inch, two inch margin के लिए लेना है, वन इंच बैक टक्स के लिए लेना है। साइड से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे। वन इंच से आर्मोल के साइड पे गोलाई देनी है। तो अभी यहाँ पर देखिए हमने आई हुक की पट्टी के लिए मार्किंग नहीं की है, तो उसकी मार्किंग हमें यहाँ से साइड से कर लेनी है हाफ इंच की। कट करेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है। फ्रंट पार्ट पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। यहाँ से हमें थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करनी है। जो हमारा टक्स पॉइंट है वो आएगा टेन इंच पर। टक्स की विड्थ हम वन पॉइंट फाइव इंच रखेंगे। इसकी जो लेंथ है वो टू पॉइंट फाइव इंच रखेंगे। उस तरह से शेप देते हुए इसे कट करना है।
इसको कट कर लिया। स्लीव्स कट करने के लिए बैक आर्म होल को मेज़र करना है। तो हाफ़ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ देना है। बाकी जो आर्म होल है उसे हम मेज़र करेंगे। तो यहाँ पर यह आएगा हमारा 8.5 इंच। अब देखिए यहाँ पर स्लीव्स के Fabric को फोर फोल्ड रखा, 3.5 इंच पर स्लीव्स को हम डाउन करेंगे। ये देखिए 8.5 इंच है, थोड़ा सा हमें इसमें जॉइंट लगाना होगा। इस तरीके से शेप दे दिया है। अब यहाँ पर स्लीव्स राउंड है, वो है हमारा 11 इंच, उसका हाफ लेंगे 5.5 इंच, 2 इंच प्लस करेंगे मार्जिन का, तो 7.5 इंच लेते हुए इसको कट करना है। बाकी की जो स्लीव्स है वो हम जॉइंट लगाने के बाद कट करेंगे। तो इसे अभी हमें मैन Fabric पर कट करना है। मैन Fabric पर कट कर लिया, stitching करेंगे। तो इन दोनों पार्ट को हमें लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया है। और यहाँ पर हमें नेक की cutting करनी है, तो नेक की जो विड्थ है वो हम फोर इंच रखेंगे। नेक की लेंथ हम यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव इंच ले रहे हैं। एक बॉक्स बनाते हुए हमें इसमें राउंड शेप ड्रॉ करना है। अब यहाँ से हमें लेना है हाफ इंच, लेंथ इसकी लेंगे वन पॉइंट फाइव इंच और इस तरीके से शेप देना है। कट करेंगे इसे और पेपर पेस्टिंग पर हमें इसे कट करना है। कट कर लिया, साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट करेंगे। और इसे हमें Lining Fabric पर पेस्ट करना है। तो पेस्ट कर लिया। अब मेन Fabric को हम राइट साइड पर रख देंगे। उसके ऊपर हमें Lining Fabric को रखते हुए नेक को पिनअप करते हुए स्टिच करना है। तो कॉर्नर निकालते हुए हम नेक को स्टिच करेंगे। नेक का जो भी एक्स्ट्रा Fabric है उसे हमें कट करना है और पूरे ही नेक पर कट लगाना है। इसे हमें पलट लेना है। पलट कर साइड से एक स्टिच करेंगे इस पर।
बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा Fabric कट करना है। एक्स्ट्रा Fabric कट कर लिया। अब जो हमारा प्रिंसेस कट का पार्ट है उसे हम स्टिच करेंगे। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करना है। तो देखिए स्टिच कर लिया। नीचे की साइड पट्टी लगाएंगे तो जो पट्टी की विड्थ है वो 1.5 इंच रखेंगे। एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच हम और करेंगे। हाफ इंच पर 0.75 इंच पर हम आर्महोल की साइड पर गोलाई देनी है। तो फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब बैक पार्ट की नेक की विड्थ हम 4 इंच रखेंगे। तो जो आई की पट्टी है उसके साइड से हमें 4 इंच लेना है। लेंथ हम इसकी 3 इंच रखेंगे। एक बॉक्स बनाना है, इसमें राउंड शेप ड्रॉ करना है। अब इसकी जो विड्थ है वो हम रखेंगे 3.5 इंच। तो यहाँ पर इसकी जो विड्थ थी ना वो मैंने 4 इंच लिया है आई हुक की पट्टी को छोड़ते हुए। और अब हम यहाँ पे मार्किंग करेंगे 2 इंच पर और इसका शेप देना है। इसकी लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसे रखा है 11 इंच। कट कर लेना है इसे और इसे हम पेपर पेस्टिंग पर कट करेंगे। पेपर पेस्टिंग पर कट कर लिया। मैन Fabric को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर हमने लाइनिंग को रखा है और नेक को स्टिच कर लेना है। एक्स्ट्रा जो नेक का Fabric है उसे कट करेंगे और पूरे ही नेक पर कट लगाएंगे। बाकी साइड से भी स्टिच कर लेना है और एक्स्ट्रा Fabric कट कर लेना है। तो देखिए स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हम हुक की पट्टी लगाएंगे तो डबल करते हुए हमें इसे स्टिच करना है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच हमें और करना है।
आई की पट्टी लगाएंगे। विड्थ में से 2.5 इंच लिया है। ऊपर के साइड से इसे फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। और एक बार और फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। बैक टक्स लगाएंगे। इसकी जो लेंथ है वो हम 4 इंच रखेंगे। नीचे के साइड पट्टी लगानी है जैसे कि हमने फ्रंट पार्ट में लगाई थी। तो बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। ये स्लीव्स है। अब स्लीव्स में हमने जॉइंट लगा लिया है साइड में। स्लीव्स को हम एक बार और कट करेंगे। तो स्लीव्स की लेंथ तो हमने पहले ही ले ली थी। इसकी जो विड्थ है वो थी 8.5 इंच। तो अब हम यहाँ पर 8.5 इंच पे मार्किंग करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करते हुए एक्स्ट्रा जो है उसे कट करना है। अब टू पार्ट्स में हमें फ्रंट के लिए शेप देना है। मेन Fabric को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर लाइनिंग रखेंगे और नेक को स्टिच करेंगे। अब एक, एक स्टिच इसके ऊपर से करनी है। डबल स्टिच कर लिया है, बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा Fabric कट करना है इसका। अब यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है, इसको देखिए इतनी बार मैंने फोल्ड किया। तो दोनों स्लीव्स के लिए हम साथ में ही कट कर रहे हैं इसे। तो इसे डबल लेते हुए मैंने थ्री टाइम्स इसे फोल्ड किया है। तो उसकी जो टोटल पूरी हमारी सिक्स डिज़ाइन बनेगी। एक स्लीव्स में हम थ्री डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पर एक बार रफ स्टिच कर लेना है ताकि जब भी हम इसको कट करेंगे तो जो हमारी सारी डिज़ाइन है वो एक सेम बनेगी, एक ही साइज़ की। अब यहाँ पे हमने थ्री इंच पे मार्किंग की, थ्री इंच का सेंटर लिया और सेंटर से विड्थ में हमने वन इंच लेते हुए इस तरीके से शेप देना है। साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट किया, इसे हम Lining Fabric पर पेस्ट करेंगे, साइड से इसे फोल्ड करेंगे। तो देखिए हमने इसे इस तरह से फोल्ड कर लिया है। अब सेंटर पर इस तरह से मार्किंग की और पहले हम इन पार्ट्स को रखते हुए एक रफ स्टिच करेंगे सेंटर से। अब जो हमारी डिज़ाइन है उसे हमें स्टिच करना है।
एक्स्ट्रा Fabric कट करेंगे सेंटर का और जो डिज़ाइन है कॉर्नर पर हमें कट लगाना है। अंदर के साइड इस तरह से फोल्ड करते हुए आयरन करेंगे। सभी डिज़ाइन इसी तरीके से बनानी है। तो देखिए सभी डिज़ाइन को इस तरीके से कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे वन इंच विड्थ की हमने ये पट्टी ली है, इसको दोनों साइड से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। और इसको फोर इंच की लेंथ में हमें इसे कट करना है, क्योंकि थ्री इंच की हमारी डिज़ाइन है, हाफ हाफ इंच दोनों के साइड स्टिच होगा। तो फोर इंच लेनी है हमें इसकी लेंथ और इस तरीके से स्टिच कर लेना है। तो जो इसके कॉर्नर है ना, वहाँ पर हमें इसे रखते हुए स्टिच करना है। सभी डिज़ाइंस इसी तरीके से बना ली है। अब हम शोल्डर को स्टिच करेंगे। तो इस तरीके से रखेंगे और शोल्डर को स्टिच करेंगे। शोल्डर को हमने स्टिच कर लिया है, स्लीव्स लगानी है। तो स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा Fabric कट किया था उसे हमें फ्रंट में स्टिच करना है। दूसरी स्लीव्स भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। सेंटर पर पिनअप करते हुए साइड से हमें स्टिच करना है और साइड में जो भी एक्स्ट्रा Fabric है उसे हमें कट करना है। blouse को उल्टा करेंगे, साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करेंगे। अब हमें यहाँ पे फिटिंग लगानी है तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, स्लीव्स राउंड लेना है, स्लीव्स राउंड का हाफ लेना है। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें फिटिंग लगानी है। अब यहाँ पर ये मैंने एक पट्टी ली है, यानी बेल्ट लिया है। इसकी जो विड्थ है वो हमने थ्री इंच रखी है। इसकी लेंथ आपको वेस्ट के अकॉर्डिंग रखनी है। वेस्ट के जो अकॉर्डिंग, जैसे मेरी वेस्ट थी यहाँ पे ट्वेंटी एट, तो मैंने इसे ट्वेंटी नाइन लिया है, क्योंकि दोनों साइड हमें हाफ इंच की मार्जिन चाहिए स्टिच करने के लिए। इसे इस तरीके से पलट लेना है, क्योंकि हमने इसे थ्री साइड ही स्टिच किया था, एक साइड से ये ओपन रखा है पलटने के लिए। अब इसके जो कॉर्नर वगैरह हैं वो हमें अच्छे से निकाल कर इस पर आयरन करना है।
और एक साइड से हम इसे फोल्ड करेंगे इस तरह से। और ये जो पट्टी है ना, उसके एक साइड हमें हुक लगाना है, एक साइड हमें आई लगानी है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये डिज़ाइनर ब्लाउज़ बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.